नमस्कार, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं SPN9news। और आज तारीख 3 मई है। बीती 2 मई को क्या क्या घटनाक्रम सामने आए हैं देश भर से, अखबारों में सुर्खियों के तौर पर वो झलकियां बने हैं अखबारों के फ्रंट पेज में। लेकिन अभी बात करूंगी एक ऐसी खबर को लेकर जिस खबर ने वाकई सवाल खड़े कर दिए हैं कि आखिर हमारा देश का सिस्टम जा किस तरफ रहा है। आखिर हम एक आम आदमी से अगर 1 लाख का भी वो कर्ज लेता है तो हम उससे पाई पाई वसूल लेते हैं, उसका जीना हराम कर देते हैं। उसको 1 लाख का लोन लेना हो, मैं एक उदाहरण दे रही हूँ आपको, और उसको लोन लेना हो अगर एक आम आदमी को, तो उसके लिए तो इतनी ढेर सारी terms and condition bank applicable कर देते हैं, लगा देते हैं कि इंसान सोचता है कि पैसे कैसे भुगतान करूंगा। उस पर इंटरेस्ट भी देना होता है। एक आम जिंदगी जो एक आम इंसान होता है उसके पास इतने दुनिया भर के जिम्मेदारियां होती हैं, बच्चों की जिम्मेदारी, घर की जिम्मेदारी और पढ़ाई की जिम्मेदारी बहुत सी होती है। एक आम जिंदगी, एक आम इंसान की हैसियत से अभी मैं आपसे ये बात कर रही हूँ, लेकिन जो बड़े बड़े लोग हैं उनके पास ढेरों भर के पैसे रखे हैं तो उनको किस चीज़ की टेंशन। तो सोचिए किस तरीके से कर्ज में आम इंसान को कैसे पिसना पड़ता है हमारे आम लोग हमारे देश में। और नीरव मोदी, विजय माल्या जैसे लोग अपनी क्रेडिबिलिटी पर, अपनी साख पर, अपनी छवि पर, अपनी पॉपुलैरिटी पर बैंकों को बेवकूफ़ बनाते हैं या बैंक बेवकूफ़ बनते हैं और उनको आसानी से कर्ज मुहैया करा देते हैं और फिर वो चपत लगाकर हिंदुस्तान छोड़कर भाग जाते हैं। और फिर सरकार एक्शन लेती है ताबड़तोड़, फिर जांच एजेंसियां जुटती हैं, लेकिन अभी तक शायद भगवान ही भरोसे जांच है कि ना तो अभी नीरव मोदी हिंदुस्तान वापस आया है और ना ही विजय माल्या वापस आया है और ना ही रेटोमैक के जो वो मालिक हैं उनका भी कुछ ऐसा ही हाल चल रहा है। सोचिए कहाँ है जांच एजेंसी, कहाँ है मीडिया, मीडिया भी इस पर फोकस बिल्कुल नहीं कर रहा है। और अगर आम जिंदगी में देखिए झाँक करके तो शायद इंसान को 2 दिन की रोटी कमाने के लिए भी बहुत जद्दोजहद का सामना करना पड़ता है। ये खबर की बात इसलिए मैं कर रही हूँ, मैंने इतना इसलिए आपको बताया क्योंकि एक खबर सामने आई है RTI के मुताबिक, और RTI का आवेदन किया था और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पर्दाफाश किया है कि 23,846 करोड़ का घोटाला पकड़ा गया है 5 साल में देश के बैंकों में। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर देश में 5 साल में 1 लाख करोड़ रुपए के 23,000 बैंक घोटाले, यानी लगभग रोज 14 धोखाधड़ी और बैंकों को 78 करोड़ रुपए का चूना लगा। और रिजर्व बैंक का खुलासा, मोदी सरकार में 90,545 करोड़ के 19,560 घोटाले पकड़े गए हैं और 8.40 लाख करोड़ है बैंकों का NPA, यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट। सोचिए जरा, नॉन परफॉर्मिंग 8.4 लाख करोड़ रुपए, अगर यही विकास में आ जाए, यही पैसा अगर वसूल लिया जाए तो देश की काया ही पलट जाए। मोदी सरकार के काल में 19,560 करोड़ के घोटाले हुए हैं। ना खाऊंगा और ना खाने दूंगा। बताइए पीएम मोदी जी, कहाँ है वो आपका स्लोगन? बताइए कि कहाँ है? कहना आसान होता है लेकिन करना बहुत मुश्किल होता है। और ये आंकड़े साफ बयां कर रहे हैं कि हमारे देश की आर्थिक स्थिति किस ढर्रे पर जा रही है। नोटबंदी के बाद आपने वाह वाह वाही लूटी, जाहिर सी बात है उससे जीडीपी बढ़ी, लेकिन और क्या, लेकिन उसके बाद जीडीपी फिर से अपने पुरानी ही रफ्तार पर चली आई। क्या सोच क्या रही हैं ये समझ में नहीं आ रहा। और देश और बैंकों में इस तरह से घोटाले सामने, सारे बैंकों का प्राइवेटाइजेशन कर देना चाहिए। हालांकि आईसीआईसीआई बैंक के क्या जिक्र करूं, चंद्रा कोचर जिनके पति के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई गई। सोचिए जरा कहां कहां से लोग करप्ट होकर निकल रहे हैं, तो किस पर विश्वास किया जाए। पंजाब नेशनल बैंक देश का दूसरा सबसे बड़ा सरकारी bank, State Bank of India के बाद उसका नंबर आता है। 11,500 करोड़ की शपथ लगा के नीरव मोदी भाग गया देश छोड़ के, लेकिन अभी तक उसका कुछ भी अता पता नहीं क्या है क्या नहीं कर रहे, कुछ नहीं है, बस ढाक के तीन पात। सोचिए जरा। और अगर मैं और आप होते तो शायद हमें उठा के जेल में बंद कर दिया होता अभी तक सरकार ने। सोचिए जरा, ये सारी जातियां सारी आम आदमियों के लिए उसी से वोट लेंगे, उसी के लिए मुश्किलें भी पैदा करेंगे, और जो बड़े बड़े लोग हैं उनके लिए कुछ भी नियम कानून नहीं होते हैं। चलिए बात करते हैं कश्मीर की। पत्थरबाजों ने मासूमों को भी नहीं बख्शा, स्कूल बस पर फेंके पत्थर और कई घायल। ये देख सकते हैं 8 साल के रेहान का सिर फूटा। पिता ने पूछा इन मासूमों ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था। इस बार फिर से घाटी में कहीं ना कहीं जो हालात है वो संगीन होते जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर के शोपियां में बुधवार को पत्थरबाजों ने एक प्राइवेट स्कूल की बस पर हमला किया और इसमें से करीब 40 बच्चे थे, हमले में 3 बच्चे घायल हो गए। अब बात करते हैं छोटा राजन की। और जेडे पत्रकार यानी कि ज्योति देव जो थे मिड डे के क्राइम रिपोर्टर थे, और इनको छोटा राजन ने मरवाया था जब ये बाइक पर सवार होकर जा रहे थे, और छोटा राजन ने फिर शूटर्स से मरवाया था। छोटा राजन को इस बात का शक था कि ये उनके खिलाफ काम कर रहे हैं और दाऊद इब्राहिम का साथ दे रहे हैं, और इसी शक की बिना पर इन्होंने पत्रकार जेडे की हत्या करवा दी थी। चलिए अब बात करते हैं राजधानी दिल्ली में आंधी आई है, कल आंधी आई थी, 60 किलोमीटर की रफ्तार से चली आंधी, बारिश से गिरा पारा, 26 जगह पेड़ और दीवार गिरे। ये देख सकते हैं बारिश में भी भीगा कनॉट प्लेस का नजारा। अब बात करते हैं हम कर्नाटक में SC ST की 51 सीट, 2014 लोकसभा चुनाव में भाजपा 26 पर आगे थी। काउंटडाउन शुरू हो चुका है कर्नाटक में विधानसभा का और अगले हफ्ते वहां पर मतदान होगा। और ऐसे में कर्नाटक में जोड़ तोड़ की सियासत तो आप देख ही रहे हैं। पीएम मोदी ने भी संबोधन दिया था और राहुल गांधी को चुनौती दी थी कि बिना देखे 15 मिनट भाषण देकर दिखाएं। और ऐसे में वहां पर जो है जोड़ तोड़ की काफी सियासत शुरू हो गई है। और ऐसे में लिंगायत समुदाय को लेकर तो पहले ही कार्ड खेल दिया वहां पर सिद्धारमैया ने, और अब ऐसे में हालांकि येदियुरप्पा भी लिंगायत समुदाय से ही आते हैं, ये तो खींच लिया कांग्रेस ने अपने खेमे में, लेकिन अब बीजेपी के पास बचा क्या है? आदिवासी वोटर। और कर्नाटक चुनाव में 19% दलित हैं और 7% आदिवासी समुदाय के वोटर हैं। और कर्नाटक में SC ST की 51 सीटें हैं और 2014 लोकसभा चुनाव में भाजपा 26 पर आगे थी। तो क्या राज्य में 36 सीटें दलित और 15 सीटें आदिवासी समुदाय के लिए सुरक्षित है? क्या यहाँ पर कुछ काम कर सकता है बीजेपी का मंत्र, या अमित शाह कुछ ऐसी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं जिससे कुछ हो सकता है, क्योंकि अभी आपको पता होगा बीते दिनों भारत बंद हुआ था, दलित राजनीति को लेकर बीजेपी को जमकर घेरा गया था। आरक्षण की बात कही गई थी कि कहीं मोदी सरकार आरक्षण तो खत्म करने वाली नहीं है, और उसी को लेकर जमकर भारत बंद हुआ। और भीमराव अम्बेडकर जो कि हमारे संविधान के निर्माता हैं, और उनके नाम के आगे राम लगाया गया, उसमें भी सियासत देखने को मिली थी। और ये आप देख सकते हैं देश विदेश में कर्नाटक विधानसभा चुनाव में भाजपा और कांग्रेस के बीच एससी और एसटी सीटों पर कड़ा मुकाबला और एससी एसटी एक्ट पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले और देश भर में दलित आंदोलन से भाजपा की मुश्किलें बढ़ी थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जो दलित उत्पीड़न का जो मामला, एक दलित को अगर इसके साथ अगर कोई जाति करता है तो उसको लेकर एक कानून बना था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा था इसमें बेगुनाह ज़्यादा फंसाए जा रहे हैं, तो इसलिए इसमें कुछ तब्दीली कर दी थी। उसी के खिलाफ भारत बंद हुआ था, बीजेपी की नींद उड़ गई थी इस भारत बंद से। अब बात करते हैं जनसत्ता की। जनसत्ता के फ्रंट पेज पर बौखलाए पत्थरबाजों ने शोपियां में स्कूल बस को निशाना बनाया। अब बात करते हैं कसौली की। सुप्रीम कोर्ट ने पूछा मौके पर क्या कर रही थी पुलिस, अधिकारी को मरते देख रही थी। कल हिमाचल प्रदेश के कसौली से एक दर्दनाक घटना सामने आई। एक महिला थी, ये महिला की फोटो आप देख सकते हैं यहाँ पर। एक महिला अधिकारी, सुप्रीम कोर्ट ने हिमाचल प्रदेश के कसौली में अवैध निर्माण गिराने के काम की निगरानी कर रही महिला अधिकारी की होटल मालिक द्वारा कथित रूप से गोली मारकर हत्या करने की घटना का बेहद गंभीरता भरा मामला सामने आया है। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने पूछा है कि आखिर पुलिसकर्मी क्या कर रहे थे वहां। ये बहुत बड़ी बात है। और आगे बात करते हैं हम एडिटोरियल की। एडिटोरियल पे आप देख सकते हैं स्मार्टफोन की लत से बढ़ते हादसे, ये पढ़ सकते हैं आप, क्योंकि स्मार्टफोन का आजकल तकनीक का बहुत गलत प्रयोग किया जा रहा है और कभी बातचीत का माध्यम रहा मोबाइल, अब चलता फिरता मनोरंजन का सबसे बड़ा साधन बन गया है। और बेलगाम अपराधी, हिमाचल प्रदेश के कसौली में जो घटना सामने आई उसको लेकर यहाँ पे आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं। चलो बात करते हैं हम खेल जगत की। खेल जगत के लिए मैं दैनिक भास्कर का योग करूंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर 6 साल बाद दिल्ली डेयरडेविल्स ने राजस्थान रॉयल्स को मात दी है और 16 देशों के 1000 रोबोट ने फुटबॉल खेला और 200 टीम 8 इवेंट्स में उतरी। नोएडा से कल एक खबर सामने आई थी और खुले नाले की वजह से एक जानी मानी ग्रुप मैनेजर tania khanna की मौत हो गई। ये आप देख सकते हैं नोएडा में 12 फुट गहरे <coughs> खुले हुए नाले में कार गिरी और डूबने से मैनेजर की मौत और रात में लौटते समय हुआ हादसा। radio mirchi में ग्रुप मैनेजर tania khanna गुड़गांव से मीटिंग के बाद लौट रही थी, कार चला रही थी तान्या और सेक्टर 85 137 गोल चक्कर पर मुड़ते समय खुले नाले में गिर गई। और नोएडा के सेक्टर 80 में स्थित यह नाला 12 फुट गहरा और ढका हुआ नहीं है और नाले की चौड़ाई कम होने और कार पलटने पर गेट जाम होने से तान्या बाहर नहीं आ सकी।
इसके अलावा aligarh muslim university में jinnah की तस्वीर पर बवाल हो रहा है। ऐसा लग रहा था ये मामला सुलझ जाएगा, लेकिन इसने अब कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एक सांप्रदायिक रंग ले लिया है कि कल हिंदू युवा वाहिनी ने धमकी दी थी कि 48 घंटे के अंदर jinnah की तस्वीर हटाओ वरना हम हटा देंगे, और कुछ ऐसा ही नज़ारा देखने को मिला aligarh muslim university में और वहां पर हिंसा की घटनाएं सामने आई हैं। jinnah पर जंग का मैदान बनी aligarh muslim university और ऐसे में पथराव के बाद आंसू गैस छोड़ी और लाठी चार्ज हुआ है। ऐसे में समझ में नहीं आ रहा है कि एक छोटी सी बात, अगर jinnah की तस्वीर लगी हुई है तो क्या उस मसले को आराम से सुलझाया नहीं जा सकता? क्या हर चीज़ का अखाड़ा बनाना ज़रूरी है? इसके अलावा बात करते हैं हिंदुस्तान के आर्थिक जगत की। वेंकैया नायडू के आर्टिकल पे भी गौर करते हैं। मीडिया से आज़ादी के सवाल, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू का आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं। अतिक्रमण और हत्या, वही जो कसौली हत्याकांड सामने आया है उसको लेकर हिंदुस्तान ने भी अपनी खबर पब्लिश की है, जिनका नाम था शैलबाला शर्मा, जिनकी कल हत्या कर दी गई है। चलिए बिजनेस की तरफ रुख करते हैं। छोटे कारोबारियों को बड़ी राहत होगी और प्रधानमंत्री वय वंदन योजना में निवेश सीमा, निवेश इन्वेस्टमेंट की जो लिमिट है वो 15 लाख की होगी और हवाई यात्रा में महंगा हो जाएगा इंटरनेट। ये है बिजनेस की बड़ी खबर, आप पढ़ सकते हैं। और स्वास्थ्य सुरक्षा योजना 2020 तक चलेगी, अल्पसंख्यक सशक्तिकरण पर भी जोर रहेगा। ये खबर है हिंदुस्तान के 14 नंबर पेज पर। इसके अलावा देश विदेश का रुख करते हैं। मोदी जिनपिंग वार्ता से खुल गए नए आयाम और Bharat Pak hotline, Bharat America hotline, ऐसी चीजें हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शी जिनपिंग से मुलाकात की, इसके बाद दोनों देशों के बीच जो कहीं ना कहीं मतभेद थे वो मतभेद इस बातचीत के जरिए सुलझते हुए नजर आए हैं और ऐसे में लग रहा है कि दोनों देशों में आप कहीं ना कहीं सद्भाव और बढ़ सकता है। तो दर्शकों, आज के अखबारों की सुर्खियों में बस इतना ही। कल होगी आपसे फिर मुलाकात, लेकिन तब तक के लिए नमस्कार।